ओम नमो नारायण। हिंदू धर्म में एकादशी का बहुत महत्व है। साल में कुल 24 एकादशी पड़ती हैं, यानी हर महीने में दो एकादशी पड़ती हैं, एक कृष्ण पक्ष में और दूसरी शुक्ल पक्ष में। भाद्रपद महीने के कृष्ण पक्ष की एकादशी को अजा एकादशी कहा जाता है और इस बार 10 सितंबर रविवार के दिन अजा एकादशी है। एकादशी तिथि प्रारंभ होगी 9 सितंबर शनिवार की शाम सात बजकर उन्नीस मिनट से और समाप्त होगी 10 सितंबर रविवार की रात नौ बजकर अट्ठाईस मिनट पर। आज के दिन भगवान विष्णु की और माँ लक्ष्मी जी की पूजा का विधान है। आज के दिन व्रत रखने से भक्तों को सभी शुभ फलों की प्राप्ति होती है और सभी पापों से मुक्ति भी मिल जाती है। 10 सितंबर रविवार को सूर्योदय सुबह छह बजकर पंद्रह मिनट पर, सूर्यास्त शाम छह बजकर बत्तीस मिनट पर रहेगा। ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर उनतालीस मिनट से पाँच बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त रहेगा सुबह ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से दोपहर बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक। राहु काल का समय रहेगा शाम साढ़े चार बजे से लेकर छः बजे तक। ब्रह्म मुहूर्त का समय सुबह मंत्रों का जाप और पूजा पाठ करने के लिए और अभिजीत मुहूर्त दान आदि देने के लिए उत्तम होता है। द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी 10 सितंबर रविवार की रात नौ बजकर उनतीस मिनट से और समाप्त होगी 11 सितंबर सोमवार की रात ग्यारह बजकर बावन मिनट पर। एकादशी व्रत का एक नियम ये भी है कि द्वादशी तिथि को शुभ मुहूर्त में ही व्रत खोलना चाहिए। हरिवासर के समय व्रत नहीं खोलना चाहिए। इस समय खोले गए व्रत को भगवान स्वीकार नहीं करते हैं। तो 11 सितंबर सोमवार को सूर्योदय सुबह छह बजकर पंद्रह मिनट पर, सूर्यास्त शाम छह बजकर इकतीस मिनट पर होगा। ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर उनतालीस मिनट से पाँच बजकर सत्ताईस मिनट तक और हरिवासर समय समाप्त होगा 11 सितंबर की सुबह चार बजे तक। राहुकाल का समय सुबह साढ़े सात बजे से लेकर नौ बजे तक रहेगा। अब जानिए एकादशी का व्रत कब और किस समय खोलना है। तो 11 सितंबर सोमवार को सुबह छह बजकर सोलह मिनट से लेकर नौ बजकर पैंतालीस मिनट तक का समय एकादशी व्रत खोलने का रहेगा। आपको इसी शुभ मुहूर्त में अपना व्रत खोलना है। राहुकाल के समय किसी भी तरह का दान पुण्य देने से बचना चाहिए, कोई भी शुभ काम करने से बचना चाहिए। एकादशी के दिन प्रातःकाल उठकर स्नान कर लें। मंदिर और पूजा स्थल को साफ करके गंगाजल छिड़ककर एक चौकी पर भगवान विष्णु की मूर्ति स्थापित करें। व्रत रखने का संकल्प लें, भगवान विष्णु को प्रणाम करें। भगवान विष्णु की पूजा में फल, फूल, नारियल, सुपारी, लौंग, घी, पंचामृत का भोग और तुलसी दल के साथ चंदन जरूर रखें। पूजा करें, मंत्रों का जाप करें, व्रत की कथा पढ़ें, सुने, भगवान विष्णु की आरती करें और फिर दिन भर उपवास रखें और अगले दिन शुभ मुहूर्त में व्रत का पारण करें। द्वादशी तिथि के दिन जरूरतमंद लोगों को भोजन करा सकते हैं या अपनी सामर्थ्य के अनुसार दान दक्षिणा दे सकते हैं।
और फिर इसके बाद आप अपना व्रत खोल सकते हैं। एकादशी के दिन महिलाओं को सिर से स्नान नहीं करना चाहिए और इस दिन चावल या चावल से बनी हुई सभी चीज़ों का पूरी तरह से त्याग करना चाहिए। एकादशी के दिन तुलसी पत्र नहीं तोड़े जाते हैं। इस दिन मान्यता है कि तुलसी जी भी निर्जल निराहार रहकर व्रत रखती हैं, तो तुलसी जी में जल भी अर्पित नहीं किया जाता है। तो आप तुलसी जी में जल द्वादशी तिथि के दिन और एक दिन पहले जरूर अर्पित करें और भगवान विष्णु के भोग में तुलसी पत्र जरूर होने चाहिए। तो दशमी तिथि को ही आप सूर्यास्त होने से पहले पहले तुलसी पत्र जरूर तोड़कर रख लें। एकादशी के दिन जिस घर में माँ लक्ष्मी जी की भी पूजा होती है उस घर में सदा सुख समृद्धि का वास बना रहता है। अपनी सामर्थ्य के अनुसार एकादशी के दिन और द्वादशी तिथि के दिन आपको कुछ न कुछ दान देना चाहिए। ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना मत भूलिएगा।